नमस्कार दोस्तों, मैं रोशन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Pandey ji Technical के एक नए फ्रेश वीडियो में और लेके आया हूं आपके लिए बहुत ही कमाल की एजुकेशनल वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है। तो दोस्तों वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब समतल दर्पण से बनता है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है कि वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण होता है। तो दोस्तों समतल और उत्तल दर्पण वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है। तो वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति उल्टा होता है। ठीक है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है। तो दोस्तों उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण से वस्तु का छोटा प्रतिबिंब बनता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। और दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार होता है। तो इन ऑप्शनों में प्रकाश के परावर्तन का नियम क्या कहता है कि आपतन कोण और परावर्तन कोण आपस में बराबर होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदा होता है। तो दोस्तों समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सीधा और आभासी होता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि आँख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। तो परितारिका जो होता है वो आँख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। और परितारिका को इंग्लिश में आयरिस भी कहते हैं, तो ये हम ध्यान रखेंगे। और दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि यदि दर्पण में बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा और आकार में वस्तु के बराबर हो तो वह दर्पण होता है। तो वह दर्पण समतल दर्पण होता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। तो दोस्तों समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब काल्पनिक होता है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। और दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है कि उत्तल लेंस की क्षमता होती है। तो उत्तल लेंस की क्षमता धनात्मक होती है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। और दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक तो बनता है। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेंगी। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।